सबाजी हल्थ एंड वीडियो में आप तुमाम दोस्तों का धिर्स वीडियो में आपको मैं घर पर ब्लीच करने का तरीका सिखाऊंगे और ब्लीच हम बनाएंगे भी घर पर मार्किट की जो कैमिकल से भरी ब्लीच होती है उससे चंद दिन तो हमारे चेरे पर बहुत प्यारी रोनक आती है निखार आता है लेकिन जब हम उसको छोड़ देते हैं दुबारा रिपीट नहीं करते हैं तो हमारी स्किन बहुत ज़ादा डल हो जाती है काली होना स्टार्ट ह जाती है तो यह ब्लीच क्रीम आप जितना अर्सा भी करेंगे और जब भी छोड़ देंगे आपको नुकसान नहीं होगा इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक पटाटू चाहिए होगा यानि कि एक आलू चाहिए होगा इसको अच्छे तरीके से पील आफ कर लेना ह और इसको अपने अच्छे तरीके से कदूकश कर लेना है यहाँ पर हमारे पास टमाटर का पेस्ट भी आगया अब टमाटर का जो पेस्ट है हमारे पास इसमें आलू का जो हमने कदूकश करके रखा हुआ है उसका रस सारे का सारा निचोड के बीच में एड कर देंगे अग इसको skip कर दें और इसमें आदा टीस्पून हनी यानि के शहद का एड़ कर दें लेकिन अगर आपको लेमन सूट करते हैं तो जरूर एड़ करिएगा उसके बाद इसमें एक चमच एड़ करेंगे बेसन का और एक चमच एड़ करेंगे मुलतानी मट्टी का यहाँ पे तमाम च बिल्कुल active हो जाए उसके बाद आप इसको apply करेंगे यहाँ पर यह मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है देखे हम apply करके देख लेते हैं इतना हमें थिक नहीं चाहिए यह तो बहुत जल्दी से dry हो जाएगा हम इसमें थोड़ा सा दूद या थोड़ा सा पानी या जाता है इसी तरीके से बनके त्यार हो जाएगी that's mean कि आपकी skin के लिए बिल्कुल suitable है पांच मिनट के बाद आपने इसके लिए एक layer और इसके उपर apply करनी है यहाँ पर दो layers हो जाएगी जब यह थोड़ा सा dry or हो जाए तब आपने इसके उपर एक तीसरी layer और apply करनी है यह पर तीन layer जो हैं वो मैंने अपने hand के उपर apply की है आपको skin के उपर face के उपर भी दो से तीन layer ही apply करनी है ठीक हो गया जी apply करने के बाद जब तीन layers apply हो जाए तब आपने इसको 15 minute के लिए छोड़ देना है तो यहाँ तक वीडियो चे लगया तो ज़रूर लाइक करिए शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ finally 15 minute के बाद देख लेते हैं क्या सूर्टेहाल है 15 minute के बाद या आपका अच्छे से dry हो जाएगा आपकी skin इससे tight भी होगी skin में खिचा होगा हलकी हलकी सी itching भी होगी लहाजा गबराने की जरूरत नहीं है उसके बाद हम इसको wash कर देंगे इस bleach cream के इस्तमाल से आपके चेरे पर हलकी हलकी सी खारश जैसी itching सी होगी लेकिन आपको घबराना नहीं है आपको यह समझना है और इससे यह यकीन कर लेना है कि आपकी skin के उपर अच्छे से work कर रही है तो यहाँ पर हम एकी दफ़ा से differences का देख रहे हैं कि कितना अच्छ नहीं होगा और आपकी skin खिल खिला उठेगी और आपकी skin के उपर चमक भी काबले दीद होगी तो चलते हैं आपने आज के lesson की तरफ और lesson में आपको यह कहना चाहेंगे कि सबसे बुरा खेल वो है जो किसी के खलूस से खेला जाए इस बात पर deeply गोर करिए अपना डेर सारा ख्याल रिखेगा मिलती है आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए इचाज़त दीजिए अला हफीज